ओम शांति। आज 4 जून 2022। आज की साकार मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है रिस्पॉन्सिबिलिटी का, जिम्मेवारी। एक बहुत ही बड़ा गुण है जो हमारी आंतरिक शक्तियों को बढ़ाती है। जैसे हम एक पेड़ को देखते हैं, बहुत ही सुंदर हरा भरा पेड़ है, उसमें बहुत सुंदर फूल और फल लगे हुए हैं। उस पेड़ को देख करके अगर मन में संकल्प करते हैं कि इस पेड़ का हम ध्यान रखेंगे, इसको रोज़ हम संभाल करेंगे और उस पेड़ के एक एक पत्ते को पानी दे रहे हैं, साफ कर रहे हैं, एक एक डाली का ध्यान रख रहे हैं और जो उसकी रूट्स है उसको हम इग्नोर कर दें, क्योंकि वो तो ज़मीन के अंदर हैं और दिखाई भी नहीं देते हैं और सुंदर भी नहीं होते हैं, और उन रूट्स को हमने इग्नोर कर दिया तो वो पेड़ कुछ ही दिनों के अंदर सूखने लगता है, क्योंकि जो रूट्स है सिर्फ उसमें हमें पानी देना होता है। एक एक पत्ते पर मेहनत करने की हमें आवश्यकता नहीं है, एक एक डाली की संभाल रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमने पानी रूट में दे दिया तो वो रूट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक एक पत्ते तक वो पानी पहुंचाना। ऐसे ही संगम युग पर शिव बाबा ने हम बच्चों को भी रूट में रखा है, यानी जड़ों में रखा है। परमात्मा बीज से हमारा कनेक्शन है, हम बीज से शक्ति लेते हैं और सारे संसार की आत्माओं पत्ते पत्ते को वो शांति, प्रेम, सुख, आनंद रूपी शक्ति देते हैं। तो हमारा कनेक्शन बीज से है, हमें पत्ते से कुछ लेना नहीं है और ना ही एक एक पत्ते का ध्यान रखने की आवश्यकता, लेकिन बीज से कनेक्शन रखकर हमारा काम हर एक को वो शक्ति प्रदान करना है। उनसे लेने की इच्छा नहीं, लेकिन देना, क्योंकि हम रूट में हैं और रूट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक एक पत्ते को पानी पहुंचाना। तो संगम युग पर ये हमें श्रेष्ठ भाग्य परमात्मा से मिला है। हमारा उस परम पिता परमात्मा ज्ञान के सागर, प्रेम के सागर, शक्ति के भंडार से कनेक्शन है। वो स्वयं इस धरा पर आए हैं और हम बच्चों को कांटे से फूल बनाते हैं। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि सबको परमात्मा का परिचय दे, उन्हें भी परमात्मा से मिलाएं, कांटे से फूल बनाएं। हर एक के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाने के लिए हम वो सोर्स बने।
उन्हें परमात्मा से कनेक्ट करें। ये हमारी जिम्मेवारी है। हम रूट में हैं, संगम युग पर हैं और हमें अपनी इस जिम्मेवारी को संभालना है। अर्थात हमें किसी से कुछ भी लेना नहीं है, परमात्मा से लेना और सबको देना है। आज सारा दिन में ये अभ्यास करेंगे, परमात्मा से शक्तियाँ ले और जो भी संपर्क में आए उन सबको अपनी मनसा से, वाचा से, कर्मणा से उन्हें वो शक्तियों का अनुभव कराएं। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।